वो हमारे हैं एक केंट फार्विशी है अगरा सोरा डाक्टर है तो उन में एक डाक्टर गहर मुकलत था नाम उसका शराफत अली था अगर्थे शराफत उसके प्रीब नहीं आई था अब इनका क्या तरीका होता है अपने मौली सहगान को दावत दे आना अब वो आते चाहे मिठाई गरत चलती और दो-चार रसाले रख जाते वहां जो उनका तरीका कार है तो डाक्टर और गहर रफाईजन करने लगे तो ऐसे ऐसे उनमें बात फैरनी शुरू हो गई और ये तो शबत बन गया अधीश और हमारे दोरे अधीश ही में लड़का पड़ता सभद लगुद तला गई उन डाक्टरों में एक ताला का अंका था वह कभी दवाई की ज़ूद होती तो इस वज़ासे अपना वाकफ है वहां चला जाता अब वो ग्यात जिनाव और चार मौली अधी बैठें गयार मुकल्द भूब मिठाईया और रही है चाय और रही है और वो उनको शिका के खलाप हुक्सा रहे है अधा मुझे जवाब को उनकी बातों का आता नहीं था जिनाव प्रोश भी जा सकता था में बड़े गुशे में बोला या आप एक ही तरफ की बाते स जब से आने लगे हैं इन्होंने एक बात मी कभी अपनी नी बताइड ही है जो सुनoperation है नभी पात के सुनाते हैं एक बात इन्हें कभी अपनी नी बताईबै है इसको मझे बात मैंने था कि उनको किताब हादीश जा राले हदीश कि आगा। यू ले गया, शको जो झो उसका अपना है। उसने किताब जी जो बड़ा डाकपु नाम मुहमाद इलियास था। इसनी जी किताब ले। हदीशे हैं, और अगर हदीशे हैं तो रक ले। नहीं हिसमें वापत ले जाता हूं। तो देखा कि वाकी हदीशें ने की हैं। तर्जमा निखा है। कितने की आई है। पैरा अडिशन देजी शौर पैट ही है। पांसो का नोट निकाला कि ये रख जाओ। और चार सो की और आशी किताबें उस्ताज भी से बश्रा करके ले है। अब ये तो किताब रखके पैसे लेके आ गया। कुछ श्राफत अली ने फौर्ण श्रार्त की है। और फूर किया अपने मदरसे में एक खैन मदरसे किताब आई। इस समाने। अब तो उस्ताब होगी है। याना चुरू होगी है। अला के नभी पाक वाली नमाज बताऊं। तो पहली तक्वीर के वक्त रखाई दैन की फिर नहीं की। सम्म ला यहूद। तो देखो नफी भी आगई इस बात भी आगया। जब हम अपने दावे के दोनों पहलों सामने रखते हैं नफी इस बात। तो आप से भी हम दोनों दावों की दलील मांगते हैं ताके मुकमल आये आप अठारा जगा रखाई दैन नहीं करते हैं। तो जिस तरह हमने अपना मुकमल दावा पेश किया हैं नफी इस बात की हदीश। आप सिर्फ एक हदीश पेश करते हैं। जिसमें अठारा जगा की नफी हो। और दस जगा का इस बात हो। अब वो डाक्टर भी गे ने अठारा की नफी तो निकले ही न और दस जगा का इस बात भी पूरा नहों नों जगा का बने। तो ये साथ है कि देखो इन्होंने खुद कहा था कि एक सुन छोड़ने वाला लांती है। तो इसका मत्रब है कि कि आज तक तो कहते थे कि हनफियों की नमाद खलाबे सुनत है। अब ये हदीश सुना के लोगों को समझाना चाते हैं कि अल्ला के नभी भी खलाबे सुनत बढ़ते थे। तो कि एक सुनत छोड़ते नहीं जगा का हमने रखाता है अन्माली। इस पर वो चारों को भुरा गए तो गिंती करे वो पूरी नहों ना 18 की नभी निकले और ना 10 का इस बात निकले। तो इनको बात बतलने का बड़ा धंग होता है। अब उन में से एक अबदुल्ला बिन उमर रजी अतला अन्हमा के फजायल बियान करने लगा कि बड़े मुत्वे सुनत थे और उनको स सुनत पर अमल करने का बड़ा शौक था। किते हैं वो फजायल बियान करने लगा और मैंने किताबें देखने शुरू का दिये कि कौन कौन सी किताबें हैं। तो मुस्लिन हमादी रखी थी मैंने उठा ली और वो सफ़ा निकार दिया। दो सुस्तर तर वो जब दो तीन मि हिंट ने फजायल बियान किये। कहता है मैंने कहा कि आज जाकर कम ल कम दस नफल शुकर आने के पड़ना कि क्यों थी हदर अबदिल्ला बिरुमराद यहां नहीं थी। कोचे तो क्या होता। देखो यह उनकी रवायत है मुस्लिन कुमादी में कि वो पत्थर मारते थे हर उ 10 रकत में 28 जगा बनती है। और आप करते हैं 10 जगां तो गोया चार रकत में 18 लांते अलवे हिता पर 18 पत्र अब दुलावे नुमर मारते तुमें। तो हर चार रकत में तुम अठारा लांगतों के उठारा पत्रों के हगदारों। बस इस पर तो वो जो उच्छे ना, कि देखो जी कैसी सक्त बाते कर रहे हैं। ये बिलकुल गलत तरजमा कर रहे हैं। नख्लाव पत्रों पत्रों करना नहीं है। ये तरजमा कर रहे हैं। उने दिखा कि एच्छा तुम लिख दो इन से भी लिख आखिए तरजमां किसी पर पैसाते पूछ लेगे। तो दिख दिया संगसार करना, उन से ता कि तुम लिखो कि संगसार करना गलते इसका मना होता है पत्थर मारना, तो डाटना हस पड़े कि फिर तो एक ही बात नहीं फिर क्या कौन सी गलती होई इसमें, अब उसके बाद वो गवराय सियासिता सारी बोलगी विजारों को, सुनन नहीं है, आप उसमें 18 की नफी 10 का इस बात दिखा दे, मैं अभी बावजू हों चार नफल पढ़ूँगा रफाई जान के सारी, क्यों आप दोका देते हैं लोगों, अब वो गिने पूरी नहों, फिर उसी बहकी से उसने निकाल के दिखाया, अब्दुल्ला बिन मसूद कि रवायत, कि मैंने नभी अकदस लिख के पीछे नमादें पड़ी, अब वकर सिदीग के पीछे नमादें पड़ी, उमरे फारूक के पीछे नमादें पड़ी, वो पहली तकबीर के वक्त रफाई जान करते थे, फिर नहीं करते थे, देखो नफिस बाद दोनोगी है न, एक जगा करना और बाकी किसी जगा ना करना। हम जो नभी पाक वाली नमाज बताते हैं, पढ़ते भी वही है। हम जो शिदीक वाली नमाज बताते हैं, पढ़ते भी वही है। हम जो फरुक वाली नमाज बताते हैं, पढ़ते भी वही है। आप दिखाते हैं करते हैं कुछ है, आपकी रफाई जयन तो है ये नहीं, आखर उसने कहीं दिया कि शिया भी रफाई जयन करते हैं, शिया के रफाई जयन करने की दो तीन हदीशे हैं, हर तकबीर में रफाई जयन करना इवने माजा में, शाक्यों की रफाई जयन करने की दो से ज्यादा शोर में चाते हैं थोता चना बाजेगा न अब इस पर उने बड़ा गुसा लगा किश्मियों की रफाई जैन सावित है उसने बताया कि उनकी जो सावित है वो भी इतनी जितनी जूते पहन कर नमाज पढ़ना बस गोया जो रफाई जैन करके नमाज पढ़ता है पहन करके नमाज पढ़ने वाला और जो रफाई जैन करके बगार नमाज पढ़ता है वो यह जैसे जूते उतार कर नमाज पढ़ने वाला जूते पहन को एसास हुआ कि वी वाकियातान हम एक ही तरफ की बाते सुनते रहते हैं उसी तरफ की कभी नहीं सुनते तो उन्होंने आसुशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइशाइ कि उसने तो सारे मदाम इंवत पड़ाने होते हैं कि लिए वो तो फारग महीं होता अब जब वो हैरान हुए कि ये बगैर बनाया रोज आया रहते हैं और वो सुना बलाने से भी नहीं आता उनको और शौक हुआ एच्छा फिर आप उनसे इजाद ले हम वहां हादर होंगे अब कोई महीना गुजर गया मैंने खार मैं फारग में हूँ वो और ज्यादा प्रिविए कौन आदमी है जो मुलाकात का बगती में देता हैं महीने के बाद उसने खाई वो रोज फोन करते हैं तंग करते हैं आप वकत दे दे मैंने खार एक शर्द पर मिलेगा कि पहले एक पहले करता कम-कम मैंने सही काम पर लगा दियां grands अकर अपने इद्रदर के सवाबा पूछने चुरू करते हैं तो असल बिमार जो है वो असल बिमारी छपाता है इद्रदर की बाते पूर्छत हैं तो उनकी जो असल बिमारी है उस पर एक घंटा मैं बात करूंगा पहले व आ गए अलेक्स लेक करके बैठ गए सारे वो शिराफतली भी साथ है जो गैर मुकलिब था बैठ के जब मैंने पूछा कि यह ताज साबना अजकल क्या कुछ हो रहा है कि जी दीन की तहपीक हो रही है जिनका दीन की तहपीक का यह नहीं जो आपने इसे इक्तियार किया है जी और क्या है जिनका आप त्यार साल वहां से चूटी करें फार्मीशी चे यहां आजाए और वहां अपनी फार्मीशी में कुमारों को बठाएं नुसके लिखने के लिए जो कुछ आप दीन के साथ कर रहे हैं वो आपकी दाक्टरी के साथ करेंगे इतना कुछ ही करेंगे इसके ज्यादा कुछ नहीं करेंगे पड़े लिखे थे वो समझ गए उनको क्या पता दाक्टरी के हैं तुम ने क्या पता दीन की तहकी क्या है तो उन्ने दीन को डाकरी से भी निंगा समझा के जो हो यस की तहकी तहकी कि शुरू करते हैं इसका क्यास भूल ही नहीं थन्यारे का अगे यह तो वाकी गल्पी है हमारी फिर चुब के मुझे पुछा तो उन्होंने आना है मैंने एयालोम रखी थी तर्जमे वाली यह एयालोम यह मंगजाली नहीं दिखी है आज से एक हजार साथ करी नहीं पहले कादमी है यह दिखा है कि जो शक्स दीन का पूरा इल्म नहीं रखता और पिर दीन में तहकी का नाम लेता है उससे जानी हजार दरजे बेतर है क्यों जानी सिर्फ अपनी आखरत बरबाद कर रहा है और ये कितने मुस्रमानों के जेन में शुभात पैदा करके उनका इमान बरबाद कर रही नहीं का डाट साथ जिसका नाम आपने तहकीक रखा है वो ये गुना है जो आप कर रहे है फिर मैंने मीजान कुबरा शरानी उठाई वो भी तरजमे वाली है नर्मे साय हो गया रखी थी मैंने उनके इनने लिखा है अलामा शरानी रहमत अलाला ने कि जो दीन से पूरा वाकिव नहों फिर दीन में धकल दे इसलामी हकोमत का फर्द है कि बाओले कुटे को बाँ मारे और उसको पहले गदल करे क्योंकि बाओले कुटे का जिसम का दुश्मिन है और ये इमान का दुश्मिन है विलकल टन्ट साब जिसका नाम आपने तहकीक रखा हुआ है आजकल अलफ़ाज बद़ गया है जिसको पहले जमाने में कंजरी कहते थे बादारी अर्द आजका लफ बद गया है कि ये अक्ट्रश है वो भी बहुत चोड़ी होती है क्यpunkt मेरी इजट वो रिया मैं अक्ट्रश है जिसको पहले दल्ला कहते थे बचुला उसका नाम आजकल एक्टर है, वो बड़ा खोश है बात वही है, अब देखो ना, जिसका नाम पहले तबर्रा था कि सहाबा पर तबर्रा करते हैं, अब उसका नाम हो गया है तनकीदे साले, साथ साले का लफ़ भी है तो उन अलफाज को आज कर बदला जा रहा है उनकी जगा जेनी आवार्गी का नाम तह्वीक रखा हुआ है मैं एक जगा तक्रीर कर रहा था कादियानियों के बारे में तो मेरा जो सदर था मुझे नहीं पता था कि ये महदूबी है मैंने खा कि बाकी खुदा के नबी जितने भी सची है वो अल्ला की रहमते लेकर आया था ये मिर्जा जो है ये बद्दोई करता था कि फुला मर जाया पुला मर जाया या ला जल्दला आ जाया या ला तैलाब आ जाया या ला ताउन पर जाया या ला काल पर जाया ये मनुस नोस्ते लेकर आया था, और नोस्त से खोश होता था, जैसे उलू, उजार से खोश होता है, ये सारी जिंद्गी इसी से खोश होता था, कि कहीं की मुसीमत आ जहे, इसलिए मौली साही महम्मद है याद पस्रूरी पने पंजाबी में का है ना किसे दर्यावेच आई तो गया नहीं है मिर्जा के मेरी ते नबूर दी निशानी है इस सलाव आगया तो मोज़ा हो गया किसे मुखालब दी गाम अजमोई है महमुद आखे मेरे ते पेओधी पेश गोई है किसी की बेंस भी मर जाती बेड़ भी मर जाती ना तो मिर्जा महमुद कहता कि मेरे वाले साहब की बेड़ भी पुरी हो गई तो ये मैं वियान कर रहा था और मुझे नहीं पता था कि ये सदर साहब महदूदी है तो मैंने खाँ जैसे मिर्जा कादिया न您 इसी बात में हर व्क्त रहता था कि सलाव है हमारे मुलक में एक जमाद है जो रात दूआय मानते या ला कहीं जन्ग चिर जाए कहीं सलावा जाए दो दिन सलावा जाए तो दस साल की रोटीये कटी कर लेती हर चौक में एक ट्रक खड़ा होता है जमाद सिलामी का कि भई जो इसमें डालने है डालते के रहे जा तो मैंने रिखा ये भी हर वक्त दौा मानते रहते हैं कि या लग जंग लग जाए ताकि एक दो दिन भी जंग लगे तो 10-20 सार की रोट ये हमारी बने है